और अब इस पर एमएच खान जी आपकी प्रतिक्रिया।
बिल्कुल।
देखिए विक्रम सिंह जी भी कह रहे हैं, उनको तो अनुभव है उत्तर प्रदेश में पुलिसिया व्यवस्था का और कैसे जांच होती है, कि सरकार ने अभी तक जो कदम उठाए हैं और अब जो जांच रिपोर्ट आ गई है उसमें तमाम तथ्य जो हैं वो प्रस्तुत किए गए हैं, साजिश की दिशा में भी काम किया जा रहा है, जो जरूरी था, जिन पर गाज गिरनी थी गाज भी गिर गई है। अब आगे क्या शंका आप लोगों के जहन में रह गई?
नहीं देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी दूसरे दिन वहां पहुंच गए थे, तो किस लिए गए थे वो? क्या काम किया उन्होंने वहां पर? किसको तलब किया, किससे बात किया उन्होंने? देखिए, विक्रम सिंह जी की मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूं। जिन लोगों को सस्पेंड किया गया है उनको सस्पेंड नहीं, उनको बर्खास्त करना चाहिए था। 125 और 20 लोगों की मौत और सस्पेंशन, सस्पेंशन तो 6 महीने में फिर वापस हो जाएगा, तो यह सजा नहीं है।
सरिया कानून है क्या? सरिया कानून है क्या?
और बाबा को गिरफ्तार करना चाहिए, हम खुले मन से कह रहे हैं बाबा को गिरफ्तार करना चाहिए,
नहीं, सरिया कानून है। पहले दिन कैसे किसी को टर्मिनेट कर दोगे, बिना जांच के कर दोगे? नहीं, बिना जांच के कोई टर्मिनेट होता है क्या?
किसी बिल्कुल टर्मिनेट करना चाहिए।
कैसे पढ़े लिखे लोग हो आप, मुझे तो बड़े अनुभवी नजर आ रहे हो देखने में तो खान साहब।
120 लोगों की जान चली गई, अब एक कमाल कर दिया आपने। आपके पीछे बोले था क्या?
अच्छा रुक जाइए, अच्छा रुक जाइए राजेश जी, रुक जाइए।
अरे पढ़े लिखे नहीं, आप जाहिल हो, आप जाहिल हो, आप जाहिल हो।
अच्छा एमएच खान जी रुक जाइए।
बर्खास्त करना चाहिए, मानवता दृष्टिकोण है।
अरे अरे जाहिल तो आप नजर आ रहे हैं, बुढ़े आदमी।
नहीं बात करने दीजिए, नहीं तो नहीं बात करना
आप बुढ़ापे में
नहीं सर, कोई किसी पर पर्सनल
है तो मैं उठ जाऊं।
आपकी भाषा को लगाम दो।
टिप्पणी ना करे, एक मिनट रुक जाइए सर।
अरे अपनी भाषा को
अरे शर्म
राजेश जी और एमएच खान जी दोनों को
लगाम दो।
करो यार, बुढ़े बुढ़े बोलते, 2 कौड़ी के
रोक रही हूं मैं
अरे बुजुर्ग
आदमी, 2
दोनों को रोक रही हूं, प्लीज दोनों की
आदमी अपनी भाषा को
कौड़ी के
आवाज थोड़ी कम करिए,
लगाम दो।
आदमी, शर्म करो,
आप तो बड़े
दोनों की आवाज कम कर दीजिए।
2 कौड़ी के आदमी,
मूर्ख नजर आ रहे हो मुझे,
आपस में अगर आप पर्सनल उलझेंगे और एक
ये 2 कौड़ी आदमी है।
बड़े मूर्ख नजर आ रहे हो आप तो।
दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करेंगे, वो भी पर्सनली जाकर टीका टिप्पणी करेंगे, तो सर मैं अलाउ नहीं करूंगी आप दोनों को अभी आपस में लड़ने के लिए।
आप बात करने की तमीज नहीं है आपके अंदर, तो ऐसे थोड़ा ना होता है, किसी को ऐसे ही टर्मिनेट कर दोगे आप?
एमएच खान जी, आप जिस तरीके के सवाल कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि बिना जांच के, राजेश जी एक मिनट रुक जाइए, बिना दोष स्थापित हुए, बिना उनकी भूमिका पर, राजेश जी रुक जाइए एक सेकंड सर, बात कर रही हूं मैं एमएच खान जी से, रुक जाइए एक सेकंड, और उन पर तुरंत कार्रवाई हो जाए।
अरे सरिया कानून है क्या इस देश में? भारत के संविधान से देश चलता है, कोई आपकी इच्छा से देश थोड़ा ना चलेगा।
निष्कासन की कार्रवाई से आप लोग, सस्पेंशन की कार्रवाई से आप लोग बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं हैं।
एमएच खान को समझाइए अपनी भाषा को लगाम दें, और नहीं मुझसे बदतमीजी से नहीं बोल सकते हैं, मैं इनसे बड़ा बदतमीज हूं।
किस आधार पर आप सस्पेंशन मांग रहे हैं? रुकिए ना सर, यहाँ कोई बदतमीजी का टेस्ट होने के लिए नहीं बैठे हैं हम।
नहीं, ये बुढ़ापे में यहाँ बैठ करके ये भाषा इस्तेमाल करें, हम जाहिल हैं, हमको जाहिल बताएंगे ये
नहीं सर, आप IndiaTV पर बैठे हैं, सभ्यता के साथ डिबेट करने के लिए बैठे हैं। रुकिए प्लीज, आवाज थोड़ी कम करिए। एमएच खान जी बोलिए,
कहाँ से?
बोलने दीजिएगा तभी तो बोलेंगे।
बोलिए बोलिए एमएच खान जी बोलिए।
ये आपके चैनल में बैठ के ये बुढ़ा बुढ़ी कर रहे हैं, आप
बोलने का सलीका सीख लीजिए ना।
सर रुक जाइए, इससे थोड़ा आगे निकल जाते हैं।
कानून की बात नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल
मैं आप
अरे बोलने, समाज में
देखिए
दोनों से बार
बैठने का सलीका
इस मामले
बार रिक्वेस्ट कर रही हूं,
सीख लीजिए,
में इस,
अगर आप दोनों आपस में उलझेंगे और एक दूसरे के खिलाफ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल
सलीका सीख लीजिए पहले।
अरे भाई
करेंगे जो
आपको ट्रेनिंग की
ये
अमर्यादित है, तो सर
आवश्यकता है,
आदमी पागल हो गया, मैं
आप दोनों की आवाज बंद
आपको
क्या कर सकता हूँ?
रहेगी।
सामाजिक व्यवहार की आवश्यकता है।
ये
अभी
राजेश जी की आवाज थोड़ी
पागल हो गया आदमी, क्या
आप
कम करिए प्लीज।
करेंगे?
और एमएच खान जी थोड़ा मुद्दे
सामाजिक मर्यादा नहीं जानते हैं। आप इतने बड़े
अरे ये
पर आइए,
चैनल में बैठ करके जो
पागल
सेंसिटिव बात पर आइए। आप मुझसे बात कर रहे थे, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ किस आधार पर आप
भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको शर्म आनी चाहिए।
मुद्दे ही मैं बोल रहा हूं।
चाहते हैं कि बर्खास्तगी हो जाए?
हाँ इस आधार पर चाहते हैं कि 121 आदमी की ऑन स्पॉट मृत्यु हुई है।
हम्म
जिम्मेदारी एसडीएम, सीओ और इंस्पेक्टर और चौकी इंचार्ज की होती है, इसलिए बर्खास्त होना चाहिए। ये छोटा मोटा काम है क्या? एक आदमी की कोई हत्या हुई है क्या? ये एक आदमी की हत्या नहीं हुई है, ये इसमें बच्चे मरे हैं, इसमें महिलाएं मरी हैं। जिम्मेदार कौन? जिसने परमिशन दिया। जिम्मेदार कौन? जिसने 2.5 लाख आदमियों के बीच में 40 सिपाही खड़े किए। ये जिम्मेदारी किसकी है?
हम्म
अरे अगर बर्खास्त आप नहीं करोगे तो ऐसे ही घटना होती रहेगी, ऐसे ही अधिकारी मौज करते रहेंगे, अधिकारियों का काम ऐसे ही होता रहेगा, कोई कर नहीं पाएगा कुछ।
ठीक है।
इसलिए बर्खास्त होना चाहिए और बाबा को गिरफ्तार करना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए कि क्या किन इस परिस्थितियों में आप वहां नहीं गए और किन परिस्थितियों में आपने वहां के लोगों को भरमाया। ये कोई मजाक खेल नहीं है जो बात कर रहे हैं आप। सस्पेंशन हो गया, बड़ा भारी कारनामा हो गया।
अच्छा, आपने गंभीर सवाल उठाया।
सस्पेंशन कोई सजा नहीं होती है।
अनुपम मिश्रा जी आपके पास आऊंगी, उससे पहले छोटी सी प्रतिक्रिया एपी सिंह जी की ले लूं सर।
विक्रम सिंह जी इस पे असर।